Hello my dear friend, स्वागत है आपका एक और धमाकेदार वीडियो में। देखिए आ, ये आज का nifty का चार्ट है, मैंने छोटा कर रखा है पंद्रह मिनट पे आपको एक चीज़ दिखाने के लिए। ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये प्रीवियस डे का चार्ट है और ये वाला आज का चार्ट है। देखिए मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट बिल्कुल इसके सपोर्ट, इसके मतलब लोएस्ट प्राइस से नीचे से, इसके लोएस्ट प्राइस से यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, इसलिए इतनी बढ़िया यहाँ पे कॉल की मूवमेंट आपको दिखाई दे रही है। ये मैंने छोटा करके इसलिए आपको दिखाया। और ये जो था हमारा कल का चार्ट था, प्रीवियस डे का चार्ट था। आज मार्क जैसे कल मार्केट इतना ज़्यादा गैप डाउन ओपन हुआ था, आज मार्केट इतना ज़्यादा गैप अप ओपन हुआ है। ओके, तो ऐसे में क्या होता है, ऐसे में ये होता है कि ये जो चार्ट है ये अपने असल खुद बनाने की कोशिश करता है, क्योंकि ये जो सेलर है मार्केट इसे कहाँ पकड़ पाएगा, आप खुद सोचिए। बहुत ज़्यादा गैप डाउन है, बहुत ज़्यादा, ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस है, I mean market काफ़ी ज़्यादा गैप अप खुला है। आइए वन मिनट पे देखते हैं। आज हमने nifty को देख के, banknifty को समझ के, मगर nifty की कैंडल्स देख के अपने टेलीग्राम ग्रुप में ट्रेड दी थी। किस तरीके से दी थी ये आपको बताती हूँ। ये देखिए, ये हमारा banknifty है और ये हमारा nifty है। पहले मैं अपने टेलीग्राम पे आपको बताती हूँ कि मैंने कहाँ ट्रेड दी थी। देखिए, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, मेरे टेलीग्राम चैनल पे दो हज़ार दो लोग हैं और ये स्क्रीनशॉट मैंने शेयर किया है, इसमें आपको दिखाना चाहूँगी। ये देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा कि पहले ये बताया है कि नौ तैंतीस पे कोई एसएल नहीं है। फिर ये देखिए candle nine forty one, nine forty one Nifty पे देखिए क्या हो रहा है, नाइन फोर्टी वन। ओके, और डिसीजन candle बनी है, डिसीजन candle को मारूबुजू से काटे तब आप समझें किधर की ट्रेड है। डिसीजन candle का फंडा मैंने यूट्यूब पे बता रखा है बहुत बहुत अच्छी तरीके से। मैं सुबह को अपने प्रीमियम ग्रुप में लेवल्स देती हूँ, तो वो मैंने आके लेवल्स दिए थे। तो देखिए लेवल्स के बाद से banknifty ने कॉल का मूवमेंट भी किया है। तो ये मैंने लिखा हुआ है banknifty तो हमारे लेवल से बढ़ ही रहा है। ओके, अब मैं आपको 941 nifty दिखाती हूँ। फिर ये देखिए banknifty में बस पर्पल जोन को ही एसएल समझ लेना, एसएल जोन भी दिखाया है, बताया है कि एसएल कहाँ रखना है आपको। आइए अब अपने चार्ट पे देखते हैं। देखिए 941 nifty कौन सी candle है, देखिए ये candle है, ये जो आपको दिख रही है यहाँ पे, ये वाली candle है, ये ये candle 941 candle है। ये देखिए मैंने आपके लिए चार्ट बड़ा कर दिया, अब मैं आपको इसमें कैंडल्स दिखाती हूँ। देखिए मैंने बताया था ये candle कटे तो आप समझ जाएं, और ये जो डिसीजन candle आपको दिखाई दे रही है इस candle पे भी आप डिसीजन ले सकते हैं। ओके, तो आप देख लीजिए इसका टॉप कहीं भी मारूबुजू से नहीं कटा है, इसका लो मारूबुजू से कटा है, और इसमें इसने तो और भी पहले ट्रेड दे दिए। पर्पल जोन हमारा कट गया है, ठीक है। ये जो चीज़ ऊपर गई है, ये जो चीज़ ऊपर गई है, ये भी इसके टॉप को नहीं निकाल सकी है। ये, ये हमारा एसएल था। डिसीजन candle के वीडियो में आपको दिख जाएगा। इसके बाद देखिए मार्केट कितना ज़्यादा डाउन में गया है, कितना ज़्यादा डाउन में गया है।
तो इसमें क्या लॉजिक था क्या नहीं था, पहले तो ये देखें। देखिए कल के वीडियो में भी मैंने आपको यही चीज़ बताई थी, nifty में भी आपको यही चीज़ दिखाई दे रही है। देखिए एक, एक बार, दो बार, तीन बार मार्केट ने तीन तीन बार कोशिश करी। ज़रूरी नहीं है आपको यहीं से PUT की ट्रेड लगानी है या यहीं से ट्रेड लगानी है, यहीं से कॉल की ट्रेड लगानी है, ज़रूरी नहीं है। आप ये चार पॉइंट पाँच पॉइंट मार्केट को दे दीजिए थोड़ा सा, उसके बाद सेफ्टी के साथ, श्योरिटी के साथ मार्केट में ट्रेड कीजिए। इसीलिए ये कैंडल्स या जो हम सबसे ज़्यादा सेफ चीज़ समझते हैं वो अपने ग्रुप में शेयर करते हैं। जब ये चीज़ कटी तब मैंने यहाँ पे PUT का ट्रेड बताया था और ये डिसीजन candle का टॉप जो है वो एसएल होता है। इसमें बात क्या थी, किस तरीके से लॉजिक क्या था। एक तो लॉजिक देखिए ये था कि तीन तीन बार ब्रेकआउट हो गया है, मार्केट ऊपर जाने के मूड में नहीं है, क्योंकि देखिए आपको चार्ट अभी छोटा जो करके बताया था, ऊपर तो एसएल है ही नहीं, तो ऊपर जाके मार्केट करेगा क्या। एसएल कहाँ है मार्केट में, ये जो अभी एसएल क्रिएट करें मार्केट ने, ये वाले जो एसएल क्रिएट करें ये एसएल है मार्केट में, और कौन से एसएल है। देखिए ये तो इस तरीके से ये जो चल रहा है, ये तो एसएल सेलिंग वाले जो एसएल है वो तो ये जो अच्छी सी मूवमेंट आई है इसने ख़त्म कर दिया, ठीक है। मगर banknifty को अगर आप देखें तो banknifty में हमारी करोड़पति ट्रेड का सेटअप बन रहा है। banknifty में भी यही सिनेरियो है। देखिए यहाँ पे भी तीन तीन बार मार्केट रिजेक्शन ले रहा है, तीन तीन बार रिजेक्शन ले रहा है मार्केट। ये यहाँ पे मैंने ये लेवल बताया था, यहाँ से मैंने लेवल बताया था, तो उसके बाद देखिए मार्केट ने कितनी अच्छी कॉल की भी मूवमेंट करी है। अब उसके बाद हो क्या रहा है, देखिए बात क्या है, ये हमारे करोड़पति ट्रेड का सेटअप है, इसलिए पहले मार्केट यहाँ तक इसके एसएल लेने के लिए, मतलब ये एसएल जो है, ये जो एसएल है इन्हें लेने के लिए मार्केट यहाँ तक गया। फिर मार्केट ने क्या किया, इस चार्ट के लिए, ये जो चार्ट है, ये जो चार्ट है, देखिए लाइंस बंद कर रही हूँ मैं। अब आपसे मैं ये सवाल कर रही हूँ कि ये जो चार्ट है, ये इस चार्ट में आप मुझे ये बताइए कि आपको अगर कोई सपोर्ट ढूंढनी है, ठीक है, आपको अगर कोई एसएल लगाना है, कोई सपोर्ट ढूंढनी है या कोई रेजिस्टेंस ढूंढना है, तो आप कहाँ ढूंढेंगे? आपको यही तो मिलेगी रेजिस्टेंस, यही तो रेजिस्टेंस मिलेगी। जब मार्केट यहाँ से मूव हो गया नीचे, ठीक है, मार्केट ने क्या किया, इसका ब्रेकडाउन दे दिया, ये जो जोन है इसका ब्रेकडाउन दे दिया मार्केट ने, ये दे दिया ना ब्रेकडाउन, मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया। तो ब्रेकडाउन देने के बाद ऑब्वियसली थोड़ा सा ऊपर तो जाएगा ये, तो कहाँ तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आप यहाँ तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको वन मिनट में दिक्कत होती है तो आप फाइव मिनट में लगा सकते हैं, थ्री मिनट में लगा सकते हैं, मगर वन मिनट में क्या होता है, कैंडल्स ज़्यादा मिलती हैं, तो आपको बेड ऑफ कैंडल्स का जो है वो सहूलियत मिलती है, आप बहुत एक्यूरेसी के साथ लगा सकते हैं, ये वाली बात होती है। तो बस देखिए मार्केट उसके बाद से ये बढ़िया PUT में ही है। ये देखिए कितना बढ़िया PUT का ट्रेड आया है। इसमें क्या करेगा, इसको मिनिमम निकालेगा ही निकालेगा। और इसको कैसे निकाल रहा है मार्केट, इसको मारूबुजू के साथ निकाल रहा है। तो जब तक आपको लाल लाल मिले बस आप तब तक रहें और फिर निकल जाएं। इसमें लॉजिक क्या हो रहा है, लॉजिक क्या दिखाई दे रहा है, देखिए लॉजिक इसमें ये दिखाई दे रहा है कि मार्केट बार बार बायर को बिठा रहा है, बार बार बायर को बिठा रहा है। आप देखिए यहाँ से बायर को बिठा रहा है, फिर यहाँ से बायर को बिठा रहा है, फिर यहाँ से बायर को बिठा रहा है, इतनी बार बायर को बिठा रहा है। तो इसमें साइकोलॉजी क्या है, <clears throat> इसमें साइकोलॉजी क्या है, इसमें साइकोलॉजी ये है, इन बायर्स के एसएल कहाँ होंगे, कहाँ होंगे इनके एसएल। अगर किसी ने यहाँ पे बाइंग करी है तो उसके एसएल कहाँ होंगे, उस-, उनके एसएल कम से कम 10 15 20 पॉइंट नीचे होंगे, यही तो होगा, या फिर यहाँ पे होंगे, ये जो है ये, या फिर इस जोन में होंगे मार्केट में, ठीक है, इस जोन में होंगे। तो पहले मार्केट ये दिखा रहा है कि मैंने इसके एसएल ले लिए, अब मैं ऊपर जा रहा हूँ, पहले मार्केट ये दिखा रहा है। तो आपको अगर थोड़ा सा वो है समझ नहीं आ रहा है तो ऐसे में आप ये करें कि आपको जब यहाँ तक के टारगेट मिल रहे हैं तो आप ज़रूर से ज़रूर यहाँ निकल लें, घर पैसा लेके जाएं। फिर आप बस ये देखें चूंकि मार्केट नीचे है तो कहाँ से क्या करेगा, रिजेक्ट होगा, सपोर्ट तो लेगा नहीं, रिजेक्ट होगा। बस फिर आप ये देखें कि ये इसकी पॉसिबिलिटी कहाँ बनती है कि ये रिजेक्शन ले। बस अगर आपको ये चीज़ दिखाई दे गई कि हाँ मार्केट बायर बिठा रहा है तो और कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, ब्रेकआउट भी नहीं दे रहा है मार्केट, यही तो कर रहा है, ब्रेकआउट भी नहीं दे रहा, बायर बिठाए जा रहा है, तो क्या करना चाहिए मार्केट को, सेलिंग में आना चाहिए। ऊपर कोई असल है नहीं जैसा मैंने आपको बताया। तो क्या बनता है मार्केट में, PUT का ट्रेड बनता है और बहुत कॉन्फिडेंस के साथ बनता है। ऐसा नहीं है कि आप ये जो कि एक एक हरी candle आ रही है इस पर डरते डरते ट्रेड करें, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ बनता है। जिन लोगों ने ट्रेड नहीं भी ली थी मेरे ग्रुप में, जो बिगनर है आती, उनको मैंने इस candle का जब ये लो कटा था तब भी कहा था कि ये कट जाए तो देख लो कि ये कट जाएगा, क्योंकि इसको ये लेवल तो निकालना ही है ना। जब तक ये इस लेवल को नहीं निकालेगा तो क्या होगा, सेलर एक्टिवेट नहीं होगा। सेलर को अच्छी तरीके से एक्टिवेट करने के लिए और बायर पर प्रेशर बनाने के लिए मार्केट को इस लेवल को निकालना चाहिए। वही हुआ मार्केट में। तो मेरे ख्याल से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। मेरा इरादा कोई ये नहीं होता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा वो कर कर के टाइम पास कर कर के आप लोगों और यूट्यूब का वॉच टाइम कैप्चर करती रहूँ, मेरा बिल्कुल ये इरादा नहीं होता है। ये मेरा वो है, ये मैंने किस तरीके से ट्रेड ली थी। आज मुझे थोड़ा सा 4-5 पॉइंट का लॉस रहा था, फिर बाद में मैंने PUT की ट्रेड ली थी, लॉस को रिकवर किया था, मगर वो ट्रेड मैंने अपने ग्रुप में नहीं दी थी क्योंकि आज बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट था उस समय। ये देखिए मैं आपको बताती हूँ मैंने कहाँ पे ट्रेड ली थी।
ये देखिए, ये जो चीज़ आपको दिखाई दे रही है, मैंने यहाँ पे PUT की ट्रेड ली थी, यहाँ पे मैंने PUT की ट्रेड ली थी यहाँ तक के लिए, यहाँ तक के लिए मैंने PUT की ट्रेड ली थी। उसके बाद देखिए यहाँ पे रिवर्स हो गया मार्केट। ये चीज़ अपनी पोजीशन को प्रॉफिट में लाने के लिए आप आके टेलीग्राम पे देख सकते हैं। और हमसे अगर इंट्राडे सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, तीन लिंक से रखें, एलिस एंजल अपस्टॉक, किसी भी एक लिंक के थ्रू डीमैट खुलवाएं और हमसे संपर्क करें। और अगर आपको मार्केट में वो चीज़ें जाननी है जो प्रैक्टिकली काम करती हैं इंट्राडे पे, एक एक candle पे दिल हिलता है आपका अगर, और समझ नहीं आता है मार्केट क्या कर रहा है क्या नहीं करना है, तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि आपको लर्निंग की ज़रूरत है। लर्निंग करेंगे तभी कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड कर पाएंगे। ये नहीं होता है, देखिए ये जो चीज़ गई है ना, ये जैसे ये गई है, ये पूरी गई है बैक टू बैक, ऐसे में ये रैंडम बाइंग कर लेना, रैंडम सेलिंग कर लेना, ये आपको दो दिन प्रॉफिट करा देगी मगर उससे ज़्यादा आपको लॉस में डाल देगी। इसलिए आप इस तरीके से nifty banknifty में ना करें, इस तरीके से अपने पैसे पे रिस्क ना लें, प्रॉपर लर्निंग करें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर दीजिए, और आप क्या सीखना चाहते हैं कृपया मुझे बताइए। हमारे प्रयास को थोड़ा सा सफल बनाइए, वीडियो पे लाइक और कमेंट दीजिए जिससे कि मुझे भी मोटिवेशन मिले। मैं इतने प्रयासों के साथ आपके लिए वीडियो लाती हूँ तो आपका भी थोड़ा सा फ़र्ज़ बनता है कि वीडियो को थोड़ा तो कोई एंगेजमेंट दें। आप एंगेजमेंट देंगे तभी वीडियो आगे बढ़ेगा। तो अगर पहली बार चैनल देख रहे हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो पे एक कमेंट ज़रूर दीजिए। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। Thank you very much.